दोस्तों, इस वक्त मुंबई में भीषण गर्मी पड़ रही है और इसी गर्मी के बीच में Goregaon से निकल कर आ रही है एक बहुत ही बड़ी खबर। बता दें आपको, शौरमा खाने के अगर आप शौकीन हैं और Goregaon में बता दें 12 लोग शौरमा खाकर बुरी तरह से बीमार हो गए, Food Poisoning का शिकार हो गए। बता दें ये स्टॉल है Goregaon ईस्ट में, गोकुल धाम के पास में ही संतोष नगर में यह स्टॉल लगाया जाता था। एक व्यक्ति जो street food vendor Vitthal Dalvi, 48 साल का यह युवक पिछले 7-8 महीने से अपना स्टॉल लगा रहा है और स्टॉल लगा रहा है शौरमा का, जिसकी दुकान से काफ़ी लोग शौरमा खा रहे हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों से लगातार लोगों को शिकायत आ रही है Food Poisoning की लेकर। ऐसा ही हुआ परब के पिताजी के साथ, जब परब ने शौरमा लाया और उसके पिताजी ने खाया और पिताजी हॉस्पिटल में एडमिट हो गए, जिसके बाद यह मामला प्रकाश में आया और फाइनली एफआईआर दर्ज कराई गई और इसके ऊपर मामला दर्ज हुआ 273 इंडियन पेनल कोड के तहत। तो बता दें 12 से ज़्यादा लोग जो है बीमार हो चुके हैं, इसलिए थोड़ा सावधानी बरतें। Food Poisoning इस समय ज़्यादा फैल रही है, गर्मी का सीज़न है, इसलिए घर का सामान खाएं, बाहर की चीज़ों को थोड़ा अवॉइड कर सकते या साफ़ सुथरी जगह से खाएं। जय हिंद।